Hello everyone, welcome back again. बेटा कहिए कैसे हो?
आप सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी worksheet number 60 CLASS 9TH mathematics की ये वर्कशीट है। इसमें हमने पढ़ा है, पढ़ना है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के बारे में। एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके सारे के सारे वर्टेक्स कहाँ आएंगे, सर्कल पर। तो बेटा ये आ, ये क्या होते हैं आपके वर्टेक्स। दो लाइन सेगमेंट को जब ज्वाइन करूंगी तो वो क्या बन जाएगा, एक वर्टेक्स। ठीक है, तो जो ये वर्टेक्स हैं क्वाड्रिलेटरल के, ये कहाँ आने चाहिए, सर्कल पर। तो वो क्या बन जाएगा, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। और देखो बेटा जैसे इसमें है, इसमें ये वाला पॉइंट सर्कल पर नहीं है तो ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल नहीं होगा। क्लियर? आप ध्यान से देखो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टी क्या कहती है, the sum of either pair of opposite angles of cyclic quadrilateral is 180 degree. Opposite angles का सम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अंदर कितना होगा, 180 degree. It means angle A plus angle C is equal to 180 degree, angle B plus angle D is equal to 180 degree. यार अपोजिट एंगल्स का जो सम होगा वो हमेशा क्या होगा, 180 डिग्री। अगर उसने दिया है कि ये क्या है, एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। दूसरी प्रॉपर्टी क्या कहती है, अगर किसी सर्कल के अंदर ऐसे ही क्वाड्रिलेटरल दे दिया, अगर उसको मेरे को प्रूव करना है कि ये सर्कल की सर्कल साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो आपने क्या चीज़ प्रूव करनी पड़ेगी कि जो अपोजिट एंगल्स हैं उनका सम कितना होगा, 180 डिग्री। अगर अपोजिट एंगल्स का सम 180 आ जाता है तो वो क्या बन जाता है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। ठीक है, अब आ जाओ नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे इसने बोला in the following figure A B C D is a cyclic quadrilateral. अगर साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो यहाँ से एक ही कंडीशन ध्यान आएगी बेटा, कौन सी condition, that sum of opposite angles of a quadrilateral is 180 degree. कितना होगा, 180 degree. In which A C and B D are diagonals and angle D B C, कौन सा एंगल, डी बी सी, सिर्फ ये वाला कितने का दिया हुआ है, 55। ठीक है, फिर उसने बोला एंड एंगल बी ए सी, कौन और कौन सा एंगल, बी ए सी, यानी कि ये कितना दिया हुआ है, 45। ठीक है, आप ध्यान से देखो, अगर डी सी आपके पास एक कोड है तो एक ही कोड से एक सेगमेंट में अगर कोई एंगल बनाऊंगी तो वो बराबर होंगे। तो जो इस कोड के थ्रू ये वाला एंगल बना वो इस वाले एंगल के क्या होगा, बराबर। तो ये 55 है तो ये भी क्या हो जाएगा, 55। तो क्या लिखोगे, since C D is a chord then कौन सा एंगल, एंगल का नाम लिखो, angle C A D, angle C A D is equal to angle C B D, कौन से angle, C B D is equal to 55 degree. Reason क्या है, angle lies on the same segment, angle lies on the same segment.
क्लियर? ठीक है, अब देखो उसने क्या बोला, अगर ये वाला भी 55 है तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की कंडीशन क्या कहती है, जो अपोजिट एंगल्स हैं उनका सम कितना है 180, तो ये और ये मिलके दोनों कितने का बना देंगे 180 डिग्री का। तो लिख दो यहाँ पे, यानी कि angle now A B C D is a cyclic quadrilateral, A B C D is a cyclic quadrilateral. अगर ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो जो ये वाला एंगल है डी ए बी, कौन सा एंगल, एंगल डी ए बी बराबर होगा किसके, डी सी बी के। किसके बराबर होगा, डी सी बी के। सॉरी बराबर नहीं होगा, दोनों को जोड़ूँगी तो कितने का बनाएगा, 180 डिग्री के। ठीक है, अब देखो यहाँ से अगर मैं बात करूँ डी ए बी की, तो ये इस और इस एंगल से मिलके बन रहा है, तो फिर 45 प्लस 55, 45 प्लस 55 और plus angle D C B is equal to 180 degree. ठीक है, तो ये कितना बन गया यहाँ से 5 और 5 10, 5 और 4 9 और 1 10, plus angle D C B is equal to 180 degree, ये प्लस है वहाँ जाएगा माइनस, तो angle D C B is equal to 180 minus 100, it means 80 degree. मेरे को इसी की वैल्यू निकालनी थी, बी सी डी आ गया आपके पास कंप्लीट एंगल। ठीक है, अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। P Q R S is a cyclic quadrilateral. अगर पी क्यू आर एस एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, if angle Q is equal to 65 and angle R is also 65, then we have to find P और S. दोनों के दोनों सेम है तो ये दोनों भी क्या रहेंगे, सेम। ठीक है, तो क्या लिखोगे, since P Q R S is, since P, P Q R S is cyclic quadrilateral, कैसा है, cyclic quadrilateral, then sum of opposite angles, sum of opposite angles is 180 degree. It means angle P plus angle R, angle P plus angle R is equal to 180 degree. और एंगल आर की वैल्यू कितनी है, 65, so angle P plus 65 degree is equal to 180 degree. Angle P is equal to plus है, वहाँ जाके माइनस हो जाएगा, तो 10 में से 5 गया 5, 7 में से 6 गया 1, यहाँ बचा 1, कितना आ गया 115 degree. And angle P is equal to angle S is equal to 115 degree. Clear? तो बेटा ये थी आपकी worksheet number 60। I hope it is clear to everyone, and if you like it then please share and subscribe. Thank you so much.